नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नमृता शर्मा जापान के लोगों को वक्त का काफी पाबंद माना जाता है और ना सिर्फ रेलवेज बलकि चाहे प्राइवेट संस्थान हो चाहे सरकारी संस्थान हो यहाँ पर लोग टाइम से पहुँचते हैं और वक्त के बहुत ज्यादा पाबंद होते हैं यही वज़ा है कि अगर किसी की ट्रेन छूटती है और वो देर से ओफिस पहुचता है तो इसका जिम्मेदार ट्रेन रेलवे के जो अधिकारी है उनको माना जाता है और अधिकारी ट्रेन के लेट होने पर बाकाइदा एक सर्टिफिकेट यात्रियों को देते हैं यह सर्ट जापान का जो रेलवे पूरा सिस्टम है वो बहुत ज्यादा वक्त का पाबंध है और यही वज़ा है कि सेकिंड्स का भी फर्क नहीं होता है आपको जानकर हैरानी होगी कि लोग अपनी घड़ी को मैच करते हैं ट्रेन के टाइमिंग से तो इसी से अंदाजा लगाए जा स रखता है कि लोग वहाँ पर वक्त के कितने पाबंध है अच्छा एक और दिल्चस्प जानकारी मैं आपको दे दूँ बताया जाता है कि जापान की बुलिट ट्रेन शिनका सेल इसका रेकॉर्ड है कि ये कभी भी 36 सेकिंड से ज्यादा लेट नहीं हुई मतलब इस से ज्या जानकारी आपको www.japanallover.com वेबसाइट पर मिल जाएगी और जब भी कोई ट्रेन लेट होती है तो अधिकारी माफी मांगते हैं और इस सर्टिफिकेट यात्रियों को देते हैं ताकि वो अपने ओफिस में इसको देखा सकें तो अंदाजा आप लगा सकते हैं कि हमारे हां भले ही ये नॉर्मल बात हो लेकिन जापान जैसे देश में ट्रेनों का लेट होना कोई आम बात नहीं है और यही बजा है कि यहाँ पर ट्रेन लेट होती ही नहीं है अगर टेकनिकल फॉल्ट को छोड़ दिया जाए तो और अगर टेकनिकल फॉल्ट भी आता है तो हद से सेकंड्स में इसको ठीक कर लिया जाता है ये खबर आपो कैसी लगी? कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं